हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? सो मुझे लगता है अब आप लोगों को ब्लेंडर पर थोड़ा कॉन्फिडेंस आ गया होगा और आपको समझ में आ गया होगा कि हम इस सॉफ्टवेयर में बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें बना सकते हैं। सब आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा कि इस सॉफ्टवेयर में हम कितनी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें बना सकते हैं। सो लास्ट क्लास की चीज़ों को कंटिन्यू करते हुए और उन्हीं को देखते हुए अब हम जो है ना आज कुछ और इंटरेस्टिंग बनाएंगे और कुछ और इंटरेस्टिंग सीखेंगे। हमने ब्लेंडर में फिज़िक्स को समझा और फिज़िक्स के ज़रिए हमने देखा कि हम किस तरीके से रिजिड बॉडीज़ बना सकते हैं। ऐसे ही फिज़िक्स के ज़रिए हम बहुत अच्छे इंटरेस्टिंग animation डेवलप कर पाएंगे, जिसमें से एक animation होता है क्लॉथ animation. ठीक है, अब ये क्लॉथ animation करते कैसे हैं वो भी हम दरअसल यहाँ पे समझ लेते हैं। एज़ यूजुअल किसी भी तरह के animation को ट्राई करने से पहले हमें एक बेसिक सेटअप बनाना चाहिए। तो हम यहाँ पे एक फ्लैग का सेटअप बनाएंगे और उस पर देखेंगे कि हम क्लॉथ animation कैसे अप्लाई करते हैं। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक प्लेन डेवलप करते हैं और बड़ा ही आसान है प्लेन बनाना। यहाँ पर हमको शिफ्ट ए प्रेस करना है, मैश पे जाना है और मैश पे जाके एक प्लेन क्रिएट कर देना है। एस दबाएंगे और एट प्रेस कर देंगे, एस प्रेस करेंगे और एट प्रेस करेंगे तो एट टाइम्स आपका ऑब्जेक्ट स्केल हो जाएगा। ठीक है, हमने इस बेस का साइज़ तो बढ़ा दिया, पर फिलहाल अभी हम इसको और बड़ा कर देंगे, पर उससे पहले हम जो है कुछ और ऑब्जेक्ट डेवलप कर लेते हैं। शिफ्ट प्रेस करा, मैश में गए और हमने बोला एक क्यूबिकल बेस बना दिया जाए। और ये जो क्यूबिकल बेस बनाया ना, सो हम हमने एस प्रेस करा और जेड प्रेस करा और इसको हमने वर्टिकल डायरेक्शन में थोड़ा ज़्यादा स्केल कर लिया। ठीक है, जी प्रेस करा और जेड प्रेस करा, इसको उठाकर हमने ऊपर रख लिया। जेड मतलब वर्टिकल डायरेक्शन में हमें मूव करना होगा तो कोई भी ऑब्जेक्ट। इसके बाद में हम चले गए एडिट मोड में, और एडिट मोड में जाने के लिए हालांकि हम टैब भी प्रेस कर सकते हैं। और तीन ऑप्शन है, वर्टेक्स, एजेस और फेसेस। वर्टेक्स पे जाइए, ऊपर के सारे वर्टेक्स सेलेक्ट करिए, स्केल के जरिए उनको हल्का सा टैपर कर दिए, है ना ये। इसके बाद में फेस मोड पे जाइए और अगर हम ड्रैग करके सारे फेसेस सेलेक्ट करते हैं तो याद रखिए पीछे वाले फेस सेलेक्ट नहीं होते हैं। तो इसका बेस्ट वे क्या था आपको याद होगा, जेड प्रेस करोगे, वायर फ्रेम में जाओगे, अब ड्रैग करके सिलेक्शन बनाओगे तो आपको चारों तरफ के फेसेस सेलेक्ट हो जाएंगे। ये देखिए हो गए इस तरीके से। चाहे तो जेड प्रेस करके वापस सॉलिड मोड में आ सकते हैं, आपका सिलेक्शन पूरा मिल गया। इस बार हम इसको इंसेट करेंगे। ये आपका एक ऑप्शन है, इसका नाम है इंसेट फेसेस। इसका शॉर्टकट आपका जो है ना वो आई है। तो मैंने आई प्रेस करा और एक और बार आई प्रेस करा। दो बार आई प्रेस करने से हमें क्या होगा कि हर एक फेसेस इंडिविजुअली एक्सट्रूड हो जाएगा, कुछ ऐसा करके। फिर हमने एस दबाया, जेड दबाया और हमने इसको वर्टिकल थोड़ा सा और स्केल कर लिया ताकि हमें चीज़ें बराबर मिल जाएँ, ऐसा कुछ। फिर से हमने ई प्रेस करा ताकि हम इसको अंदर की तरफ एक्सट्रूड कर सकें, बट ये एक्सट्रूड वर्टिकल हो रहा है ऐसा करके। एक्सट्रूड पे थोड़ी देर के लिए माउस रखेंगे ना तो हमको यहाँ पे एक्सट्रूड, एक्सट्रूड मेन फोल्ड और एक्सट्रूड अलोंग नॉर्मल्स मिलेगा। हमने एक्सट्रूड अलोंग नॉर्मल्स पे क्लिक करा और इसको हमने फिर एक्सट्रूड कर दिया। आप देखिए अंदर की तरफ एक्सट्रूड हो गया, दिख रहा है आपको ये ऐसा। हमको ये चीज़ चाहिए थी यहाँ पर कुछ इस तरीके से।
ना ये हमने बड़ा ही अच्छा शेप बना लिया इसको और अगर हमें टैपर करना है तो आप वर्टेक्स में जाइए, सेलेक्ट करिए सारे वर्टेक्स। याद रखिए पीछे के वर्टेक्स तब तक सिलेक्ट नहीं होंगे जब तक आप जो है ना यहाँ पर जेड प्रेस करके वायर फ्रेम में नहीं जाते। आप ड्रैग करिए तो आपको देखिए सब सिलेक्ट हो गए। अब स्केल की मदद से आप इसको जो है ना चाहें तो और टैपर करके स्केल कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। ऊपर की सरफेस को सिलेक्ट करने के लिए हमने फेसेस में आ गया और ये ऊपर के सरफेस को हमने सिलेक्ट कर लिया। ओके, अब हमने सिक्स प्रेस करके सॉलिड मोड में आ गए और यहाँ आने के बाद में हमने एक बार फिर से इसको आई प्रेस करा ताकि हम इसको थोड़ा इंसर्ट कर सकें कुछ इतना। फिर से ई प्रेस करा और हमने इसको वर्टिकली एक्सट्रूड कर दिया कुछ इतना, ऐसा करके। तो हमने इसके ऊपर एक और टॉप बेस हमने रेडी कर लिया कुछ इस तरीके से। हम ये जो हमने स्टेज बना रखा है, इस स्टेज के ऊपर हम जो है ना झंडा यहाँ पे लगा देंगे, हम यहाँ पे फ्लैग लगा देंगे। शिफ्ट प्रेस करेंगे हम और हम यहाँ पे ले लेंगे एक सिलेंडर और सिलेंडर को हम थोड़ा वर्टिकली स्केल कर देंगे, ठीक है। इसके बाद में हम इसको बेस से भी पतला कर देंगे कुछ इस तरीके से। ये देखिए पतला सा एक रॉड जैसा बन गई है कुछ इस तरीके से। मूव टूल की वजह से हम इसको ऊपर ले आएंगे तो ये देखिए ये ऊपर आ गया इधर। अभी हमको कुछ ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा दिख रहा है तो हम इसको वर्टेक्स मोड में जाएंगे, नीचे के सारे वर्टेक्स लेंगे, इनको ड्रैग करके अपन ऊपर रख लेंगे कुछ इस तरीके से। अच्छा, वर्टेक्स क्यों सिलेक्ट नहीं होंगे? क्योंकि हमने जेड प्रेस करके वायर फ्रेम मोड में नहीं गए, सारे वर्टेक्स को लिए इनको ड्रैग करके अभी हमने ऊपर रख लिया। ये देखिए हमने बड़ा अच्छा एक फ्लो यहाँ पे डेवलप कर लिया, ठीक है। Now Z press करके वापस सॉलिड मोड में आ जाते हैं और हम प्लेन प्लेन बना करके एटलीस्ट ये कर देंगे, यहाँ पे हम फ्लैग बना देंगे, ठीक है ना। तो आप क्या करोगे, एक तो तरीका ये कि आप शिफ्ट दबा करके जहाँ क्लिक करोगे ना आपका ये सेंटर पॉइंट वहाँ पे चला जाएगा। देखो ये सेंटर पॉइंट है ना ऐसा, इसको आप जहाँ चाहो वहाँ पर ऐसा ड्रा करके ले आ सकते हो। हमने इसको ड्रा करके ऊपर लिया है कुछ इधर, यहाँ पर इधर क्यों लिया है, इसलिए लिया है हम इसको ऊपर क्योंकि जब भी हम कोई नया ऑब्जेक्ट क्रिएट क्रिएट करते हैं ना वो हमेशा सेंटर या ओरिजिन पे जाता है। तो ओरिजिन को भी आप जहाँ चाहें वहाँ उठा के रख सकते हैं। शिफ्ट प्रेस करेंगे हम, प्लेन पे क्लिक करेंगे तो देखो आपका प्लेन कहाँ बन रहा है, प्लेन आपका यहीं के यहीं बन गया, ठीक है। रोटेशन टूल पे आ गया, हमने देखो रोटेट किया। याद रखिए रोटेशन करते समय हमने अगर कंट्रोल प्रेस करा तो हमें यहाँ पे स्नैपिंग मिल जाएगी रोटेशन में, ऐसा ये ये कुछ इस तरीके से रोटेट हो गया। वर्टेक्स मोड सेलेक्टेड है, हमने सारे वर्टेक्स लिया, मूव टूल की मदद से हमने इसको ड्रैग करके यहाँ रख लिया कुछ इतना। अब हम ऑब्जेक्ट मोड पे आ जाते हैं तो ये हमारा पूरा एक ऑब्जेक्ट है जिसका एंकर पॉइंट यहाँ पर नीचे बन गया, ठीक है। आप बस प्लेन को सिलेक्ट करिए और सिलेक्ट करके मूव टूल की मदद से इसको उठा करके वहाँ जमा लीजिए जहाँ पर हमको फ्लैग को एनिमेट करना है, कुछ इस तरीके से ऐसा। लगता है अगर फ्लैग थोड़ा ज़्यादा बड़ा है तो आप ऑब्जेक्ट मोड में जा करके इसको मॉडिफाई, सॉरी एडिट मोड में जाके आप जो है ना इसके वर्टेक्स को सिलेक्ट करके कम ज़्यादा कर सकते हैं कुछ ऐसा। ये अब अगर मुझे इसको क्लॉथ की तरह एनिमेट करना है ना, तो सबसे बेस्ट वे ये होता है कि आपने जो भी ये भी फ्लैग का कपड़ा बना रखा है ना, इसमें आपको सब डिवीज़न डालने पड़ेंगे। तो हमको सब डिवीज़न डालने के दो तरीके पता है भाई साहब। हम यहाँ पर जा कर के मतलब ऑब्जेक्ट मोड में जाएंगे और किसी ने अगर मुझे बोला मॉडिफायर में जाओ सर और यहाँ से सब डिवाइड डाल दो, तो याद रखिए ये गलत तरीका है। सब डिवाइड जो है ना मतलब चीज़ों को स्मूथ करने का काम आता है, ये याद रखिएगा। अगर मैंने क्लिक भी कर दिया तो ये हमें सर्कल बन जाएगा। सो don't do that, ये तो हमें करना ही नहीं है, ध्यान रखिएगा। आप कंट्रोल जेड कर लीजिए। बेस्ट वे ये है कि आप जब एडिट मोड में जाएंगे ना, आपने सारे फेस सेलेक्ट करा, आप राइट क्लिक करिए, यहाँ पे आप सब डिवाइड करेंगे तो आप सेगमेंट डाल पाएंगे। जितनी बार राइट क्लिक करते जाएंगे उतनी बार सब डिवाइड आएगा और इस सब डिवाइड की मदद से आप यहाँ पे जितने चाहें ना उतने सेगमेंट्स ऐड कर सकते हैं। ये सेगमेंट्स ऐड करने के लिए होता है, ये स्मूथ करने के लिए नहीं होता जो राइट क्लिक करके बनता है, क्योंकि हम एडिट मोड में आके एडिट कर रहे हैं। और मॉडिफायर का काम क्या होता है, मॉडिफायर जो है किसी भी सरफेस को के ऊपर से अप्लाई करे हुए इफेक्ट्स होते हैं, ठीक है। अब रही बात, हम इसको क्लॉथ बनाते हैं। हम इसको तो क्लॉथ बनाने के लिए हम क्या करेंगे, एज यूजुअल जो हमने यहाँ पे वर्टिकल टैब्स देखे थे ना, इस टैब के अंदर हमें एक टैब मिलेगा जिसका नाम है फिजिक्स, जो शायद हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था। फिजिक्स में जाइए, इसको क्लॉथ बना दीजिए। देखिए बड़ा अच्छा क्लॉथ बन गई है हमारे पास। और क्लॉथ बन के नीचे भी आ गया क्योंकि हम 58 फ्रेम पर हैं। जीरो फ्रेम पे जाएंगे एग्जैक्टली वही मिलेगा। प्ले करेंगे हम तो ये देखिए नीचे आ गया। नीचे क्यों, क्यों आ गया? क्योंकि क्लॉथ है भाई, ग्रेविटी लगेगी, नीचे गिर जाएगा। हम चाहते हैं इस कॉर्नर से हम इसको रोक लें, तो ये कॉर्नर को हमें ग्रुप बनाना पड़ेगा। ग्रुप बना के हमें क्लॉथ की प्रॉपर्टी में ऐड करना पड़ेगा। कहाँ ऐड करना पड़ेगा पहले वो दिखा देता हूँ मैं आपको। हम यहाँ नीचे जाएंगे, शेप में जाएंगे, शेप में यहाँ पे पिनिंग का ऑप्शन है और पिनिंग किसकी होती है, ग्रुप्स की होती है। तो आप ग्रुप डिसाइड कर सकते हो कि आपने वर्टेक्स का ग्रुप बना दिया, फिर उसको आपने पिन कर दिया, तो अपने आप ग्रुप यहाँ पे आ जाएगा। अब ये वर्टेक्स को जो है ना अपन ग्रुप बनाते कैसे हैं, आप एडिट मोड में जाइए और ये जितने वर्टेक्स हैं ना सारे सेलेक्ट कर लिए। ज़्यादा बेहतर अगर आप जेड प्रेस करके वायर फ्रेम मोड में चले जाएंगे तो ये अगर आपको ये पोल बंद करना है तो आप यहाँ पर जो है ना ये आपकी जो आउटलाइनर विंडो है ना, इधर जा कर के आप यहाँ पर बंद कर सकते हैं, आपको जो चीज़ नहीं चाहिए, ठीक है ना। तो हमने बोला एक काम करते हैं भाई साहब, इसमें हमारे पास में ये जो ऑप्शन है इसको हम बंद कर देते हैं। हमने ये देखो जिसको चाहो आप उसको बंद कर सकते हो। हमने ये वाला ऑब्जेक्ट बंद कर दिया। अब हम क्या करेंगे, वर्टेक्स मोड में जा कर के हमने ये जो प्लेन है ना, इस प्लेन के हमने सारे वर्टेक्स सेलेक्ट कर लिए कुछ ऐसे, ऐसे हम दो रो सेलेक्ट कर लेते पूरी पूरी ऐसी। हमने बोला ग्रुप बनाना है, तो ग्रुप बनाने के लिए आप क्या करोगे, आप देखो यहाँ पे थ्री डॉट मतलब बने हुए हैं ना, triangle dot, object data property. आप यहाँ जाओगे तो यहाँ पे वर्टेक्स का ग्रुप बनाने का ऑप्शन है मेरे पास में। आपने क्लिक करा तो आप देखो ग्रुप बन गया अपने आप यहाँ पे, है ना। ऐसा आपको उसका नाम वाम देने की ज़रूरत नहीं, आप बस याद रखो कि हाँ भी वर्टेक्स का ग्रुप आपके साथ में है। ओके, इसके बाद आप क्या करोगे, जैसे आप फिजिक्स प्रॉपर्टी में जाओगे और आपने बोला कि यार आ, मुझे नीचे जाकर आ, एक प्रॉपर्टी है जिसका नाम है पिन ऑप्शन। अब मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ग्रुप दिख जाएगा। मैंने ग्रुप पे क्लिक करा, वैसे ये जो ग्रुप है ना इसकी स्टिफनेस के हिसाब से इतना हिस्सा जो है वो पिन हो गया, ठीक है ना। अब मैं वापस जो है ना अपना पोल ऑन कर देता हूँ यहाँ पर, और उसके बाद में मैं जेड प्रेस करके वापस जो है मतलब शेडेड मोड में आ जाता हूँ। जब हमने यहाँ पे ग्रुप को कॉल कर लिया ना, इसके बाद इसके बाद जब आप प्ले करेंगे ना तो आपको रिजल्ट कुछ ऐसा मिलेगा। ये देखिए, ये बड़ी आसानी से नीचे चला गया और इसने अपने आप को जो है ना मतलब मिक्स भी कर लिया। हम नहीं चाहते ये क्लॉथ आपस में मिक्स हो जाए, तो क्लॉथ का भी अपना खुद का जो है ना कोलिजन होगा, क्लॉथ के बीच का कोलिजन कैसे मैनेज करते हैं। तो नीचे जाऊँगा, यहाँ पे ऑब्जेक्ट कोलिजन के नीचे जाऊँगा तो सेल्फ कोलिजन नाम से एक पैरामीटर है। जब इस पर क्लिक करूँगा इसका मतलब ये कि भाई आपस में भी जो है ना एक दूसरे से कोलाइड हो, एक दूसरे के अंदर मिक्स ना हो। तो थोड़ा कैलकुलेशन में टाइम लगेगा, लेकिन अपने आप जो है ना वो एक दूसरे के साथ में मिक्स नहीं होंगे और प्रॉपर तरीके से फ्लो बन जाएगा। एक और इंटरेस्टिंग चीज़ बता दूँ मैं आपको, आप ऊपर जाएंगे ना तो आपको यहाँ पर क्लॉथ के बगल में जो फोर थ्री डॉट दिख रहा है ना, इस पर क्लिक करेंगे तो वो पूछेगा कैसा क्लॉथ चाहिए आपको, कॉटन चाहिए, डेनिम चाहिए, क्या चाहिए। तो हमने बोला भाई साहब नॉर्मल कॉटन क्लॉथ ले लो। तो अब जो प्रॉपर्टी होंगे ना वो कॉटन क्लॉथ की लग जाएंगी इसके ऊपर, ठीक है ना। ऑब्जेक्ट में जाके आपको एक स्मूथ का एक ऑप्शन मिलता है, शेड स्मूथ करके। तो यहाँ पे किसी भी सरफेस को जो है ना स्मूथ और शेड बनाया जाता है, कुछ इस तरीके से, देख रहे हो आप ये। तो आपने बहुत ही अच्छा फ्लो इसमें रेडी कर लिया। अब एक इंटरेस्टिंग चीज़ और ये है कि मान लीजिए मुझे इस पर विंड लगाना तो मैं क्या करूँगा। तो आप क्या करिए, आप कंट्रोल ए प्रेस शिफ्ट ए दबाइए और नीचे देखिए फोर्सेस का एक ऑप्शन मिलेगा और यहाँ से जाके आप जो है ना फोर्स टाइप क्या लगा दीजिए, विंड लगा दीजिए ऐसा। फिर रोटेट टूल में आ जाइए और रोटेट के बाद में आप जो है ना मतलब एक्स दबा दीजिए ऐसा। तो आप इसको एक्स डायरेक्शन में ऐसा रोटेट कर सकते हो कुछ इस तरीके से। कंट्रोल दबाएंगे तो आपको बेसिक स्नैपिंग मिल जाएगी ऐसी करके ये। तो आपने अगर आप विंड भी लगा दिया सरफेस के ऊपर, विंड की प्रॉपर्टी में जाएंगे तो इसमें स्ट्रेंथ जितनी बढ़ाएंगे ना आपको उतनी दूर तक विंड जाएगी। तो मैंने स्ट्रेंथ ही स्ट्रेंथ जो है दो सौ कर दी कुछ ऐसा, अच्छी खासी स्ट्रेंथ हम चाहते हैं विंड के अंदर। नॉइज में जब इसको प्ले करूँगा तो आप देखो विंड जो है ना वो उस पर लग चुकी है ऑलरेडी कुछ इस तरीके से। तो हो सकता है पहली बार में हमारा रिजल्ट उतना अच्छा नहीं है और ऑब्जेक्ट जो है वो उस पर विंड का फ्लो पड़ता रहा है, लेकिन फिर भी ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ गिर रहा है, ठीक है ना। तो इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं, फर्स्ट टाइम ऐसा हो जाता है। आप विंड की स्पीड और बढ़ा दीजिए, जहाँ दो सौ लिखा आप उसको दो हज़ार कर दीजिए, ठीक है ना, ऐसा। लेकिन फिर भी आपको हालांकि विंड का फ्लो मिल जाएगा, लेकिन ऑब्जेक्ट जो है ना ग्रेविटी के चक्कर में नीचे ज़रूर जाएगा। आप देखना है शुरुआत में जो है ना विंड का फ्लो है और विंड उसको धक्का लगा रहा है हल्का सा बाहर निकलने में, ठीक है ना, ऐसा। बट मैं मान लीजिए इस क्लॉथ के लिए जो है ना मतलब, अ, इसकी ग्रेविटी भी कम करना चाहता हूँ ताकि नीचे ज़मीन की तरफ कम से कम जाए। तो आप क्लॉथ की प्रॉपर्टी में आओगे, आप यहाँ से क्लॉथ ले लो वैसा वैसा, ये, आ, ये रहा क्लॉथ की प्रॉपर्टी, ठीक है ना, ऐसा। अब इस क्लॉथ की प्रॉपर्टी में आप जब नीचे जाओगे, सबसे नीचे चले जाइए, तो आपको यहाँ पर मिलेगा यहाँ पे फील्ड वेट, इधर लिखा है ग्रेविटी, आप ग्रेविटी कम कर लीजिए कुछ इतना। तो ग्रेविटी कम का मतलब ये होगा ज़मीन की तरफ अट्रैक्ट ही नहीं होगा, ये बहुत ही कम होगा। तो सीधे सीधे जो फ़र्क विंड का होगा ना वही फ़र्क इस पर पड़ेगा और विंड की वजह से इसमें हमें प्रॉपर फील मिल जाएगा कि हाँ भाई क्लॉथ जो है वो ऊपर उड़ रहा है, ठीक है। सो I hope, मुझे लगता है आपको यहाँ तक जो है क्लॉथ का फ्लो समझ में आ गया। ध्यान से देख सकते हैं आप, मुझे क्लॉथ का पूरा फ्लो मिल गया। अब फाइनली अगर आप मान लीजिए मुझे इसमें कुछ टेक्सचर करके इसको अच्छा बनाना तो मैं आपको कुछ और इंटरेस्टिंग और बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ें दिखाने वाला हूँ।
थोड़ा ध्यान से समझिएगा आप इसको, है ना। वो ये है कि मुझे इसमें टेक्सचर करना है, ठीक है। तो अभी तक हम टेक्सचर के बारे में बहुत कुछ पढ़ चुके हैं, थोड़ा सा और देख लेते हैं टेक्सचर में हम क्या अच्छा पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। तो ये सिंपल सरफेस है, सिंपल सरफेस पर टेक्सचर सिंपल लगा देंगे, सिर्फ हम क्लॉथ के लिए कुछ इंटरेस्टिंग टेक्सचर लेकर के आएंगे। तो ये जो ज़मीन का फ्लो है ना, इसमें हम चले गए और हमने मटेरियल एडिटर में जाकर के हमने बोला न्यू, तो हमने एक नया मटेरियल ले लिया। इस पर ग्राउंड का टेक्सचर लगाना तो भाई साहब यहाँ पे प्रिंसिपल की जगह पे हम ले लेंगे डिफ्यूज़ टाइप का टेक्सचर, और इस डिफ्यूज़ टाइप का टेक्सचर में जो कलर पैरामीटर है इस पर क्लिक करके हम डाल देंगे इमेज टेक्सचर। इमेज टेक्सचर में जाके जब हम ओपन करेंगे तो हम कई तरह का इमेज ला सकते हैं। हमारा अपना फोल्डर है, यहाँ पे कई तरह के सीमलेस टेक्सचर भी रखे हुए हैं। हमने कोई भी एक टेक्सचर को लेकर ओपन इमेज कर लिया। जब हम टेक्सचर मोड में आएंगे तो हमको ज़मीन पे ये टेक्सचर देखने को मिल रहा है। गलती हो गई कि टेक्सचर जो है ना, इसका नाम हम कर देते हैं ground, G R O U N D ground, और ये टेक्सचर लग गया प्लेन पे क्योंकि यहाँ पे प्लेन सिलेक्टेड था। अगर हम इस पर क्लिक करेंगे और ये वाला प्लेन सिलेक्टेड है तो यहाँ पे कोई टेक्सचर नहीं लगा। कभी ऐसी गलती हो जाए तो उसमें टेंशन लेने वाली बात नहीं है। हम अपने जो ये टेक्सचर ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक करेंगे तो हमको यहाँ पे ग्राउंड दिख जाएगा। तो ग्राउंड अब ज़मीन पे चला गया यहाँ पर, ऐसा दिख रहा है आपको ये इस तरीके से। ये जो सरफेस है ना, क्यूब नंबर क्यूब लिखा हुआ है यहाँ पर, इस सरफेस के ऊपर सिंपल रेड कलर हम डाल देंगे। तो अगेन हमने न्यू पे क्लिक करा और यहाँ पे बहुत ही सिंपल कलर ले लेते हैं जिसका नाम है डिफ्यूज़, और डिफ्यूज़ पे जाकर कुछ हद तक रेड या ब्राउन शेड हम यहाँ पे कुछ ऐसा डाल देते हैं। ये देखिए आ गया थोड़ा डार्क फॉर्म में। सिमिलरली जो पोल है ना, पोल के ऊपर भी बहुत इंटरेस्टिंग कलर लगा सकते हैं आप। यहाँ पोल पे क्लिक करिए और पोल का नाम क्यूब क्यों, क्योंकि हम इसका नाम चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं ना। आपको सिर्फ डबल क्लिक करना होता है और इसका नाम P O L E पोल कर दिया आप, ऐसा। तो बड़ी आसानी से नाम चेंज करे जा सकते हैं। आप पोल के लिए भी न्यू टेक्सचर ले लिया और टेक्सचर टाइप हमने ब्लैक कर दिया कुछ। तो बेस कलर पे आओ, इसको बोलो ब्लैक, ये देखो ब्लैक हो गया। अब ये जो सरफेस है ना, ऊपर जो क्लॉथ है जिस पर गलत टेक्सचर चढ़ गया, कोई बात नहीं, आप क्लिक करो, ग्राउंड टेक्सचर नहीं चाहिए भाई साहब मेरे को ऐसा, तो आप ग्राउंड की तरफ मत जाओ और ग्राउंड को हटा दो ऐसा करके, ग्राउंड टेक्सचर नहीं चाहिए, आप सीधे न्यू पे क्लिक करो। हम मुझे इस पर नया टेक्सचर चाहिए। टेक्सचर टाइप में जो बेस कलर है ना, बेस कलर पे जब मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे इमेज टेक्सचर में जाऊँगा ना, तो इमेज टेक्सचर में मुझे ओपन का ऑप्शन मिलता है। और यहाँ पर मैं वही वाला पाथ अपना ले लूँगा जहाँ पर मेरे सारे टेक्सचर रखे ना। तो इसमें आपको देखोगे यहाँ पर मुझे एक ये फ्लैग नाम से टेक्सचर दिख रहा है, ये कुछ मैंने ओपन करा तो बड़ा इंटरेस्टिंग यहाँ पे ओल्ड टाइप का एक फ्लैग टेक्सचर मेरे पास यहाँ आ गया। अब देखो मैं इन्वायरमेंट में जो ना स्काई और ग्राउंड लगाना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा उसके लिए, ठीक है ना।
तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं जो ना रेंडर लगा के देख लेता हूँ कि रेंडरिंग में क्या आउटपुट आता है, और रेंडरिंग में हमारा आउटपुट, अ, कुछ हद तक बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है, लेकिन हमको जो ना इन्वायरमेंट भी उसका डेवलप करना है। तो इन्वायरमेंट के लिए हम क्या करेंगे,
तो आप लोगों को क्या करना, कुछ, कुछ एक अच्छी चीज़ बताता हूँ मैं आपको। ब्लेंडर में बहुत सारे फ्री एड ऑन्स हैं। अगर मैं एडिट में जाऊँगा, प्रेफरेंसेस में जाऊँगा ना, तो आप देखोगे यहाँ पे एड ऑन्स नाम से ऑप्शन है और कई तरह के एड ऑन्स हैं मेरे पास में यहाँ पर, ठीक है ना। अगर मैंने यहाँ पर, अ, एक एड ऑन ले लिया जिसका नाम है
डायनामिक स्काई। सो आप लिखोगे D Y N A M I C dynamic लिखोगे तो आपको डायनामिक स्काई मिल जाएगा। आपके सिस्टम में ये बटन जो है ना चेक बॉक्स ऑन नहीं होगा, इसको ऑन कर लीजिएगा। ऐसे कई तरह के एडॉन्स फ्री आते हैं ब्लेंडर के साथ में, जो आप डायरेक्टली जो है ना क्लिक कर सकते हो। इसे क्लिक करने का बेनिफिट बताता हूँ क्या होता है। आपने एक बार क्लिक कर लिया, इसको चेक कर दिया। अब आप देखो एक छोटा सा एरो दिख रहा है आपको यहाँ पर ना, ये एक्सपेंडेड एरो, इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे क्रिएट का ऑप्शन है और क्रिएट में आता है यहाँ पे डायनामिक स्काई। आपने बोला चलो भाई ठीक है, हम यहाँ पे क्रिएट कर देते हैं। तो एक डायनामिक स्काई जो यहाँ बन गया रेंडरिंग के लिए हमें विजिबल हो जाएगा। मैं रेंडर पे जाऊँगा तो कुछ खास नहीं होगा। इसको विजिबल करने के लिए आप देखो ये टैब है ना, इसमें एक यहाँ पे अर्थ जैसा टैब दिख रहा है, अर्थ बनी हुई है उसमें। इसका नाम है वर्ल्ड प्रॉपर्टी। वर्ल्ड प्रॉपर्टी में जाओगे वो पूछता है आपको बैकग्राउंड क्या चाहिए, तो हमने बोला भाई बैकग्राउंड तो छोड़ो, वर्ल्ड छोड़ो, आप क्या करो यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट में जाओ ऊपर से और यहाँ से आप सेलेक्ट कर लो स्काई। तो आप देखोगे आपको पूरा स्काई जो है इसके आसपास मिल जाएगा, है ना। बड़ा इंटरेस्टिंग क्लाउड आप देख पा रहे हो यहाँ पे, है ना। और जब आप इसको रेंडर करोगे ना तो आपको बहुत ही ज़बरदस्त आउटपुट इसको मिलेगा। और अब आप इसको जब प्ले करोगे ना तो आपको आउटपुट कुछ देखिए प्ले होकर के बहुत अच्छा आउटपुट यहाँ पे दिखेगा। हालांकि बैकग्राउंड और ये सब अप्लाई करने के बाद में हमारा रेंडरिंग थोड़ा स्लो हो जाता है, बट हम बहुत ही इंटरेस्टिंग इन्वायरमेंट देख सकते हैं। हम हमको जो ना इतना इन्वायरमेंट डेवलप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और हमारा आउटपुट निकल आएगा। फाइनली हम इसको रेंडर करते हैं, बट रेंडर में भी हमारा कैमरा सेट नहीं है। तो आप कैमरे के लिए जो ना प्रॉपर्टीज़ में जाओ, यहाँ पे इसको क्लिप कर दो कैमरे को, ताकि जब आप रोटेट करोगे ना आप व्यू पोर्ट को, तो कैमरा एक्चुअली रोटेट हो गया। सो एक बार हम इसको प्रॉपर अरेंज कर लें, जमा लें, देख लें हमारा लुक कैसा आ रहा है। और हमने पूरे तरीके से जो है इसको ऐसा अरेंज कर दिया ताकि हम लो एंगल शॉट ले सकें इसका। और यहाँ पर जो है हमारा फील बड़ा अच्छा आ गया, लुक अच्छा आ गया। अब एक बार फिर से हम रेंडर पर ट्राई करते हैं, देखते हैं हमारा रेंडर फ्लो कैसा जा रहा है। तो रेंडरिंग थोड़ा सा टाइम ज़रूर लेगा, लेकिन हमारे पास में एक अच्छा रेंडर आउटपुट यहाँ पर निकल के आएगा। देखिए पूरा स्काई के साथ में, बैकग्राउंड के साथ में, सबके साथ में कितना अच्छा रेंडर आउटपुट हमारे सामने यहाँ पे दिख रहा है। सो आई होप आपको ये रेंडर आउटपुट अच्छा लगा होगा। और इसको जो ना आप पूरा video रेंडर निकालेंगे तो आपको बिल्कुल ये फ्लैग जो है ये आपको पूरा एनिमेट होता हुआ मिलेगा यहाँ पर। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट था ब्लेंडर का जो कि मैंने आपके सामने रखा है, एंड होप आप लोगों ने इसको एंजॉय किया होगा। Thank you so much for watching this video. Take care.